और अब बात कर लेते हैं भेडियों के आतंकी तो बहराईश में भेडियों की तलाश जा रही है आप इस पूरे ऑपरेशन पर सरकार के पैमी नजर है मुख्यमंत्री योगी की सकती का भी असर देखने को मिल रहा है ऑपरेशन भेडियों को लेकर हाई अलर्ट जारी कर दिया क्या है पॉलिस प्रिशासन समित कई विभागों के अधिकारी करमचारी फिल्ट पर इस वक्त मौझूद है आपको बता दे कि आदम खोर भेडिया रात करीब 10 से सुबह 5 बजे के बीच ही हमला करता है और इस दोरान सभी टीमे जो अहां पर इस वक्त ग्राउंड जीरो पर कांद कर रही है वो रात के 10 बजे से सुबह 5 बजे तक बिल्कुल अलर्ट मोट पढ़ है और यहां तक भी कह दिया गया है कि अगर भेडिया दिखता है अगर पकड में नहीं आता है तो उसे गोली माने के भी आदेश दे दिये गाई है तो अब एक तरह से कह लिजे इस ओपरेशन को जबरदस तरीके से अंजाम दिया जा रहा है क्योंकि वहां जो आम लोग है अब वो इससे बहुत परिशान हो गए है अब तक कईयों को भीडिया ने अपना निवाला बना लिया है कईयों को खायल कर दिया है आब वहां के लिए एक तरह से कह लिजे कि भीडिया आतंक का प्रयाय बन गया है अब इसलिए सियम योगी ने सक्ति के साथ कहा है कि आप जितने भी टीम बना सकते हैं बनाईए फिल्ड पर उतरिये बेडियों को पकड़िये और अगर नहीं पकड़ पाते हैं तो फिर इस बेडियों को गूलिम बार देजे और अब बात उस बेडिये की करते हैं जिसकी उत्तर प्रदेश की सियासत में एंट्री हो चुकी है निशाने पर अखलेश जादावयों और शिपाल गाता फिसीम योगी ने ना सिर्फ अखलेश और शिपाल की तुलना बेडिये के आतंक सिकर दी बलकि उन्होंनी 2017 से पहले बेडिया काल की भे का भिसिकर किया है चिन बेडियों के तांडों से 50-50 गाओं में देश्यत फैली है जिस बेडिये के आतंक से बच्चा बच्चा डरा सहमा है अब उस बेडिये पर उत्तर प्रदेश की सियासत आक्रामक हो चुकी है अखलेश यादव ने जैसे ही आदम खोर भेड़ियों को यूपी की सियासत में एंटर करवाया वैसे ही योगी ने जुबानी एंकाउंटर कर दिया सियम योगी ने भेड़ियों के आतंक को समाजवादी पार्टी के शासंकाल से जोड़ दिया और बता दिया कैसे 2017 से पहले सियासी भेड़िये उत्पात मचा रहे थे चाचा और भुटीजे में होल लगती थी वसूली को ले करके कौन कितना वसूल कर ले एरिया बटे वे थे मैं देख रहा हूं नहीं इस समय कुछ आदम खोर भेड़िया प्रदेश के अंदर अलग अलग जन्पदों में उत्पात मचा रहे हैं और कमोवेस यही स्थिती 2017 के पहले प्रदेश की थी यह लोग उस समय कितने तबाई मचाई वे थे किसी से चुपावा नहीं है और इनके भी एरिया बटे वे थे वो सूली के कहीं चाचा कहीं बतीजे माह भारत के सारे रिस्टे थे सारे रिस्टे थे सियम योगी ने ना सिर्फ समाजवादी पार्टी के शासनकाल को भेडियों की देश्चत से जुड़ा बलकि उन्होंने अकलेश यादव और शिपाल यादव को भी निशाने पर ले लिया सियम योगी ने कहा चाचा भतीजा 2017 से पहले प्रदेश में भेडिया राज लाना चाहते थे भेडियों की तरह इनके भी वसूली के इलाके बटे हुए थे दोनों आदम खोर भेडियों की तरह उतपात मचा रहे थे योगी की इसी टिपणी पर जब निउज 18 के रिपोर्टर ने अखलेश से सवाल पूछे तो उन्होंने सवाल को नजर अंदाज करते हुए रुख विधान सभा का कर लिया सदन में वाकाईदा लखीमपूर, पीलीभी, वहराइच, सराबस्ती और आपके विजनोर उन जेरों की सुची दी गई, कि यहां से लोगों के जंगल से जो जानवार आ रहे हैं जिसकी वज़े से जान जा रही है कई सोर, किसान, गरीब, उनकी जान गई है, हम लोगों ने मदद के लिए भी कहा सरकार से की मदद करें परिवारों की लेकि कोई मदद नहीं की की सरकार की तरब से और इधर सरकारी नहीं बता पा रही कि आखरकार बच्चों को कौन उठा ले जा रहा है सरकारी कन्फ्यूज है सियासत के इस भेडिया काल में अब जुबानी संग्राम छड़ चुका बीजेपी 2017 से पहले की तहशत को जनता के सामने ला रही है तो समाजबादी पार्टी भी अब हमलावर हो चुकी है भेडिया जो है वो लाल्ची होता है धूरत होता है और 2017 के परे लाल्ची और धूरतों का जो है वो कारेकाल था तो चाचा भतीजे जो है वो भेडियों के आतंक के प्रतिक्तों हैं ही योगी आदित नाजिन जी ने इसलिए जो है मनुशुरूपी भेडियों को पहचानने का काम किया है तो सरकार 17 के बाद से काम क्यों नहीं कर पा रहे है यह निगेटिव राजनित सरकार क्यों करती है निगेटिव शप्दों का इस्तेमाल क्यों करती है इसके मतलब उनके पास पॉजटिव बताने को कुछ नहीं है जब positive बताने को नहीं होता है जब आप समाज के अंदर में बरती होए corruption को नहीं रोप पा रहे हो order maintenance नहीं हो पा रहे हो समाज में आप विरुज़गारी दूर नहीं कर पा रहे हो महला पे अत्या चार बरता चला जा रहा है तब आप पिछली सरकारों को के उपर एक negativity थोपने की कोशिश करते हो यानि जिस भेडिये को निप्टाने के लिए बन विभाग समेथ यूपी पुलिस दलबल के साथ खेद खलियानों की खाक चान रही है अब उसी भेडिये की देह्शत पर सियासब भी जमकर हो रही है और कौशांबी में भी आधमकोर भेडिये ने एक बच्चे समय तीन लोगों पर हमला कर दिया भेडिये के हमले में तीनों गंभी रुपसे जखमी हो गए हैं जिनने इलाच के लिए अस्पताल में एड्मिट करा दिया क्या है वेडे के हमले के बाद इलाके में इड भट्टे के पास तीन जमली जानवरों के वीडियो भी सामने आए जसमें ग्रामणों में देश्चत का माहौल है ऐसे में आप ग्रामण लाटी और डंडे लेकर रात में आपने मवेशे और परिवार के रखवाली कर रही है करारी थानश्वत्र के निवारी और खोजवापूर गाउं के ये खटना पताई चाले है बहराई सीतापूर के बाद अब कौसांबी में भी भेडियों के खौप से लोग दहसत में है कौसांबी के जिला मुख्याले मंझनपूर से महज आठ किलो मीटर की दूरी पर निवारी गाउं के ग्रामिडों का याद दावा है कि यहां पर भेडियों ने बच्चे समें तीन लोगों पर हमला किया है हलाकि तीनों लोग भेडियों के हमले में चक्मी हुए जिनका एक निजी अस्पताल में इलाज किया जा रहा है हमारे साथ लोग मौझूद हम बातचीत करेंगे जो रात में इस वक कही न कई भेडियों के खौफ से काउं में पहरा दे रहे हैं हम उसे बात चीत करेंगे क्या घटना घटी थी पहले तो हम उस सक्स से बात करेंगे जिसके चोट लगी हुई है कैसे चोट लगी आपके है हम पाकरिया चरा रहे थे ने दिख किना रहे तो नीचे बैठे हो जो चोट लगी तो उसने चिलाया उदर बच्चे लोग से बगरीय चरा रहे तो ने संदब कर्या लोग जब घीर को घृज दॉद्चुने को की संख्या फूर एक इंड करें देख सम्हका योद निकलने आखसा में जब उसको जांवा तो पीछे लौट के हमारे उपर हमला किया कितने लोगों पर हमला किया कितने लोगों को चोड़ पहुंचा जी एक बच्चा है चोटा दो आदमी तो 30-35 साल के हैं और भी साकिमारे साथ हम उन से बातचीत करेंगा, आप इनको देख सकते हैं, इनके हाथों में लाठी डणडे हैं कहीं नकहीं ये इस बात के दहसत में हैं कि ये जो खूकार भेडिया हैं जैसा कि ग्रामिलो की ओर से लगातार दावा किया जा रहा है कि जो हमला किया गया है अधीन पर बच्चे समय तीन लोगों पर वो भेडियों के द्वारा किया गया है कि हम इन्हीं से बात कीद करेंगे जानने की कोशिश करेंगे कि अभिर किया हुआ था गौंमे लाथी हिए क्रject कि लिए भेडियई बहुत जोर किये था बैदिये के लाथी लेके ब्2000 कि भूह रहाए बच्चे तो नेयं देखने कर लिए कि और वी लोग हम उनसे बात चीत करेंगे आपके हाथ में लाठी है किस बात की दहसा थे आप यहां पर जानमन निकला है भेडिया राद बिराद में दिन में भी तोड़ता है राद में भी लड़के लोग सोते हैं और सीम योगी की दौरे की अब बात कर लेते हैं तो सीम योगी आज सुबे साड़े दस बज़े आयुध्या पहुंचने वाले हैं मौकिमंत्री योगी का हेलिकॉप्टर राम कथा पात पात पहुंचेगा यहां से सीम योगी राम सिवकपूरम में शिराम नात स्वामी मंदि एक ऐतर अजिया आयुध्या का दौरा है वकिमंत्री योगी आदेतयनाद का आसोवे साड़े दस बज़े करीब ऐयुध्या पहुंचने वाले हैं वक्मंत्री योगी योगी यहां दियनाद और इसके बात सियम योगी आयोध्या से गोरखपूर भी पहुंचेंगे, मुख्यमात्य योगी आतितना शिक्षक दिवस सम्मान समारों में हिस्सा लेंगे, शिक्षक दिवस के मौके पर प्रदेश भर के 54 शिक्षकों को सम्मानित किया गया जाएगा, दरसल पहरी बार लखनौ से बा और लखनौ में समझवादी पार्टी कारेले में जालाउन जिले की बैठक होनी है, बैठक में जालाउन जिले के जिलाद्यक्षो समेथ तमाम पदाधिकारी को बुलाया क्या है? S.P. कारेले में होने बाली बैठक में अखिलेश शादव तमाम पदाधिकारी के आगे की रणीती पर काम करने के बारे में बताएंगे आपको बता दे कि बुद्वार को गुरकपूर जिले की बैठक होई थी, जसमें तमाम पदाधिकारी भी शामिल हुए थे और अब जालाउन की बैठक में भी तमाम पदाधिकारी के बुलाए गया जिसमें अकलेश शादव इनसे आगे की रणीती पर चच्चा करने वाले ह और आप खबर प्रियाग राज से लेते हैं जहाँ पर नकली नोट शापने वाले जामिया हबीबिया मदरसे पर बड़ी कारवाई हुई है प्रियाग राजविकास प्राधिकरन ने मदरसे को सील कर दिया है करमचारियों और छात्रों को बाहर निकाला गया है जिसके बार अवायद निर्मान के कारण मदरसे को सील किया गया मदर्से के वाहा नोट इस भी चस्पा कर दिया गया है हम आपको बता दे कि मदर्से में अकली नोट की छापाई चल रही थी मदर्से से आपती जनक किताब मिली थी मदर्से के प्रिंसिपल को पहले ही गिरफतार किया जा चुका है साथ ये नकली नोट के दो मास्टर माइन को भी गिरफतार कर लिया गया था और अब सील की कारवाई की गई मदर्से पर सीलिंग की कारवाई प्रयागराज विकास पातकरन की ओरते की गई है प्रयागराज विकास पातकरन की तीम आज दोपार करी तीम बज़े यहाँ पर पहुंची थी और यहाँ पर करीब 70 बच्चे थे 12 प्रवंध कमेटी के लोग थे इसके साथ यहाँ पर जो उन इस बात का यहां पर नोटिस भी लगाय गया है दरसर यह बताय जा रहा है कि प्यागराज विकास प्राथक्राम से इसका नक्सा स्विक्रित नहीं है इसके चलते यह बड़ी कारिवाई यहां पर की गई है आईबी के साथी साथ एलाईउ यूपी एटियस और यस्टी अफ यह तमाम जो एजेंसिया है वो लगातार इसकी जाच कर रही है और इस मामले में विदेशी फंडिंग से लेकर आतंकी कनेक्शन की बात हो या फिर इस मामले में अवर निर्मार की बात हो हर एंगिल से कारवा प्सक्ते है